हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे अदानी ग्रुप की, और ये दिवाली से पहले अच्छी खासी खबर आई है, इसको हम पूरा पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप शेयर ज़रूर करा करें अपने दोस्तों के साथ, और हम हमारी कम्युनिटी पोस्ट को भी देखा करें, पुरानी पोस्ट को भी। डेली जो है हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं उसको भी देखा करें। कई ऐसे स्टॉक है जो कि हम शेयर करते हैं जिसके अंदर आने वाले समय में तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो वो देखा ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को। न्यूज़ क्या है ये हम देख लेते हैं कि अदानी को मिला अमेरिका का साथ, अब इस काम के लिए मिलेगी मोटी रकम, शेयर पर टूटे निवेशक। कौन सा है ये शेयर, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ शेयर का नाम सुनकर भागिएगा मत, ये शेयर भी जो है अच्छा रह सकता है लॉन्ग टर्म के लिए। इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर देख लेते हैं, आज ही की तारीख है, डेढ़ बजे के आसपास की ये जो है रिपोर्ट है कि दिग्गज भारतीय भारतीय कारोबारी गौतम अदानी के लिए दिवाली से पहले एक बड़ी खबर है। US International Development Finance Corporation DFC Colombo West International Terminal Private Limited में 55.3 करोड़ अमेरिकी डॉलर, बहुत बड़ी रकम है दोस्तों, डॉलर का निवेश करेगा। और ये जो है Colombo West International Terminal Private Limited Bharat के सबसे बड़े बंदरगाह प्रबंधक Adani Ports and SEZ Limited, Sri Lanka के प्रमुख उद्यम जोन के किल्स होल्डिंग और श्रीलंका पोर्ट्स अथॉरिटी के अधीन है। तो ये अदानी पोर्ट की ऊपर जो खबर है, ये शेयर के ऊपर भी जो है आप ध्यान में रख सकते हैं, इसको लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है। टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और भले ही शेयर जो है धीमा है, लेकिन इसके फंडामेंटल जो है स्ट्रॉन्ग लग रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। आगे देखते हैं इस खबर को कि यहाँ पर देखें कि डीएफसी अमेरिकी सरकार की विकास वित्त संस्था है। इस बीच अदानी पोर्ट्स के शेयर में तगड़ी तेज़ी देखने को मिली है, मिल रही है। कंपनी के शेयर चार परसेंट चढ़कर आठ सौ बाईस रुपये तक पहुंच गए। और अदानी समूह ने क्या कहा कि Adani Port and Special Economic Zone Limited की ओर से जारी एक बयान के अनुसार इस राशि का इस्तेमाल कोलंबो बंदरगाह में गहरे पानी के शिपिंग कंटेनर टर्मिनल के विकास के लिए किया जाएगा। बयान के अनुसार निजी क्षेत्र नीति वृद्धि नीति वृद्धि को सुविधाजनक बनाएगा और श्रीलंका के आर्थिक सुधार में सहायता के लिए महत्वपूर्ण विदेशी मुद्रा को आकर्षित करेगा। बयान के अनुसार अमेरिका, भारत और श्रीलंका स्मार्ट तथा हरित बंदरगाहों जैसे टिकाऊ बुनियादी ढांचे के विकास को बढ़ावा देंगे। और आगे देखते हैं कि डीएफसी ने क्या कहा कि डीएफसी के सीईओ स्कॉट नाथन ने कहा कि वेस्ट कंटेनर टर्मिनल के लिए प्राइवेट सेक्टर के लोन में डीएफसी की पाँच मिलियन डॉलर की प्रतिबद्धता इसकी शिपिंग क्षमता का विस्तार करेगी, जिससे श्रीलंका के लिए अधिक समृद्धि पैदा होगी। साथ ही स्थिति मजबूत होगी पूरे क्षेत्र में हमारे सहयोगी। और आगे देखते हैं आखिरी में कि वित्तीय संकट में श्रीलंका, कि आपको बता दें कि यह फाइनेंस तब आया है जब श्रीलंका सत्तर से अधिक वर्षों में अपने सबसे खराब वित्तीय संकट से जूझ रहा है। श्रीलंकाई अर्थव्यवस्था में 2022 में 7.8 प्रतिशत की गिरावट आई। तो ये जो है पूरी की पूरी खबर है। और अब इसके शेयर के ऊपर नज़र डाल देते हैं। यहाँ पर देखें तो अदानी पोर्ट का चार्ट है, तो आज इसका प्राइस जो है आठ आठ सौ अठारह रुपये के आसपास रहा। और यहाँ पर अभी देखें तो इसने पिछले दिनों में नौ सौ रुपये तक के जो है एक हाई बनाया था, नौ सौ के मतलब कि करीब गया था। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि साल भर में ये हज़ार रुपये तक जा सकता है, ऐसा लग रहा है अभी। और ये रिटर्न भी जो है कम, मुझे मुझे नहीं लगता कि ये रिटर्न जो है कम है। बीस से पच्चीस प्रतिशत के रिटर्न इसके अंदर मिल सकते हैं। शेयर थोड़ा सा धीमा है, लेकिन इसके अंदर गिरावट की संभावना भी कम लग रही है। तो इसके ऊपर भी अगर आप चाहें तो नज़र रख सकते हैं। यहाँ पर वीकली चार्ट है, लंबा चार्ट लगाया है। इसके अंदर देखें तो ये तकरीबन इसने हज़ार रुपये के आसपास गया था जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी, उससे पहले की बात है। उसके बाद यहाँ पर चार सौ रुपये के आसपास का इसने लो बनाया और अच्छी खासी उसके बाद जो है अभी इसके अंदर रिकवरी भी आई है। यहाँ पर अगर देखें तो ये दो गुने से भी ज़्यादा हुआ था, ये नौ सौ रुपये तक आ, मतलब कि नौ सौ रुपये के आसपास गया था तब। तो इसके ऊपर चाहे तो आप अपनी नज़र रख सकते हैं। और शॉर्ट टर्म की बात करें तो सपोर्ट और रजिस्टेंस का अगर देखें तो अभी इस हफ्ते देखें तो आठ सौ रुपये के करीब करीब जो इसने यहाँ पर एक लो बनाया था। तो एक तो ये आठ सौ रुपये का जो जोन है यहाँ पर सपोर्ट दिख रहा है, उसके नीचे की अगर बात करें तो सात सौ सत्तर रुपये का जोन। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस जो है यहाँ पर दिख रहा है वो है आठ सौ चालीस का जोन, उसके बाद देखें तो आठ सौ सत्तर रुपये के आसपास। ये यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात हो रही है, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है। तो इन सपोर्ट और रजिस्टेंस को भी आप जो है इसके ऊपर भी ध्यान रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही, हमारे दूसरे वीडियो भी ज़रूर देखें। इसके बाद क्या जो है कई अदानी के जो है शेयर के ऊपर टेक्निकल चार्ट के ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे। और दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें, शेयर ज़रूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.